नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है आप सभी का एक बार website Developers में। आज की इस वीडियो में हमने आपकी डिमांड सुन ली है और हम आपके लिए लेकर आए हैं एक movie blogger template जिसका नाम होने वाला है anime flix. अगर आप एक मूवी इंथुजियास्ट हैं, आपको मूवीज़ देखना बहुत पसंद है और इसीलिए आपने एक मूवी website बना करके रखी और उसे आप ग्रो करना चाहते हो और उससे बहुत ही ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हो और उसके लिए एक बेस्ट टेम्पलेट ढूंढ रहे हो, तो आपको अब कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि website Developers की anime flix blogger template सबसे बेस्ट टेम्पलेट है इस समय पर। गाइस, हम बताते हैं anime flix के कुछ खास फीचर्स जिसकी वजह से आप इसको प्रीफर करेंगे। सबसे पहला कि इसमें आई कैचिंग डिज़ाइन आपको मिल जाता है। दूसरा, इसमें हम आपको एक बहुत ही धमाकेदार स्लाइडर देते हैं, साथ में पॉपुलर पोस्ट सेक्शन भी देते हैं और फीचर्स पोस्ट सेक्शन भी देते हैं। साथ में इसका जो हमने डिज़ाइन बनाया है वो बिल्कुल ही ज़बरदस्त, एकदम प्रोफेशनल डिज़ाइन है, जिससे कि आपके व्यूअर्स को एक अमेजिंग व्यूइंग एक्सपीरियंस मिलता है। और इसकी सबसे बड़ी खास बात यह कि ये फुल्ली रिस्पॉन्सिव website होने वाली है। साथ में इसे आप इजीली कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं जैसा आप चाहें वैसा। और अगर आपसे कस्टमाइज़ करते नहीं आता है तो हम आपकी मदद कर सकते हैं, लेकिन उसका कुछ चार्जेस लगेगा। तो यार चलो अब इसका लाइव डेमो देख लेते हैं। तो लाइव डेमो देखने से पहले आपको करना है एक काम, वो है चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ओके, तो चलिए देखते हैं लाइव प्रीव्यू जो कि आपको शिवम भाई हमारे बताने वाले हैं।
सो, हमारा लाइव डेमो कुछ इस टाइप का है। यहाँ पर मेन्यू में हावर इफेक्ट भी दिया गया है, सर्च बटन भी दिया गया है जिसमें आप अपनी कोई भी मूवी सर्च कर सकते हैं। और साथ में यहाँ पर एक एनिमेटेड इमेज स्लाइडर दिया गया है जो कि देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव है। स्लाइडर इंडिकेटर्स भी यहाँ पर दिए गए हैं और साथ में आप उसका टाइटल एंड वॉच नाउ का बटन भी है। और यहाँ पर एरो का भी सिंबल दिया गया है जिससे आप स्लाइडर को मूव कर सकते हैं नेक्स्ट एंड प्रीवियस। देन इसके बाद यहाँ पर एक गजब का एड्स प्लेस दिया गया है जहाँ पे आप एक लार्ज एड्स लगा सकते हैं। यह काफ़ी अच्छा प्लेस है एड्स को शो करने का। देन लेटेस्ट पोस्ट जो आपकी होंगी, लेटेस्ट रिलीज वह शो करेगा और यहाँ ओल्डर का भी बटन है। और उसके बाद अगेन एक एड्स का प्लेस है। देन पॉपुलर सीरीज जो आपको पॉपुलर पोस्ट होंगी वह आएंगी। देन अगेन एक एड्स का प्लेस है। देन लेवल्स है यहाँ पर आपकी कुछ इस टाइप के और फुटर काफ़ी अट्रैक्टिव है जिसपे आप अपने बारे में लिख सकते हैं, फीचर पोस्ट शो कर सकते हैं, सोशल मीडिया लिंक लगा सकते हैं और पॉपुलर पोस्ट भी यहाँ पर दिया गया है। अगर हम कोई पोस्ट ओपन करते हैं तो कुछ इस प्रकार का व्यू मिलेगा जिसमें टॉप में ही एक एड्स का प्लेस दिया गया है। देन उसके बाद टाइटल आपका इस प्रकार दिखेगा और कोई भी आप इमेज सेट करेंगे तो उसमें ऑटोमेटिकली ये बॉर्डर आ जाएगा। देन आपके पोस्ट कंटेंट होंगे। पोस्ट के बीच में भी यहाँ पर एक एड्स प्लेस दिया गया है, यह इस थीम की खास बात है। देन बॉटम में यहाँ टैग्स हैं जो पोस्ट के टैग्स होंगे। देन पॉपुलर पोस्ट है, यहाँ पर भी न्यूअर और ओल्डर पोस्ट का बटन बना हुआ है। फिर से एक एड्स प्लेस है और लास्ट में लेवल्स ऑफ फुटर। सो आपने देखा कि यह हमारी थीम कितनी अट्रैक्टिव थीम है।
तो यह हमारा लाइव डेमो था। अब इसके बाद हम इसका इंस्टॉलेशन देखेंगे, यानी आप इसे कैसे डाउनलोड वगैरह करेंगे। तो आइए देखते हैं इसका डाउनलोड एंड इंस्टॉलेशन। तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी, उस लिंक से क्लिक करके आपको यहाँ आना है। यहाँ पर दो तीन ऑप्शन होंगे, ये सब आप चेक कर लेना। फ्री वर्जन पर क्लिक करेंगे तो ये टाइमर हमारा स्टार्ट हो जाएगा। इस टाइमर के एंड होते ही एक आपको बटन दिखेगी, गेट थीम बटन, उस पर आपको क्लिक करना है। देन आप यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुँच जाएंगे, जहाँ से आपको इसे डाउनलोड करना है। सो, इस वेबसाइट पर पहुँचने के बाद आपको यहाँ पर लाइव प्रीव्यू वगैरह होगा, आप उस पर क्लिक करके देख सकते हैं। इसका कुछ डिटेल्स वगैरह है वो आप देख लीजिए। और यहाँ पर दो तीन वर्जन है, फ्री, प्रीमियम। प्रीमियम में क्रेडिट्स वगैरह नहीं रहेगी, यहाँ पर आप डिटेल्स पढ़ लीजिएगा। सो, अभी फ्री वर्जन के लिए यहाँ डाउनलोड नाउ का बटन है, तो उस पर क्लिक करेंगे तो आपकी फाइल डाउनलोड हो जाएगी फ्री वर्जन की। आप प्रीमियम वर्जन भी ले सकते हैं, ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, बल्कि यहाँ पर ऑफर ड्यूरेशन में इसकी कॉस्ट कम ही रहती है। तो अब आते हैं कि हम इसे कैसे इंस्टॉल करेंगे अपने ब्लॉगर पर। डाउनलोड के बाद आपको यह फाइल मिली होगी, इसे एक्सट्रैक्ट करने के लिए एक्सट्रैक्ट here पर क्लिक करेंगे। इसके लिए आपके पास कोई अच्छा जिप एक्सट्रैक्टर होना चाहिए। देन यहाँ पर पासवर्ड डालेंगे, पासवर्ड आपको वीडियो में आगे पता चल जाएगा। देन ओके करेंगे तो यह एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। मेरे पास पहले से ही यह एक्सट्रैक्ट है, इसलिए मैंने कुछ इसे एक्सट्रैक्ट नहीं किया। उसके बाद यहाँ पर कई फाइल्स मिलेंगी, तो आपको अपनी फाइल एक्सएमएल वाली ओपन करनी। यहाँ मस्ट रीड वाला है, उसमें आप गाइड्स पढ़ सकते हैं, पर अभी आपको एक्सएमएल फाइल की ज़रूरत है ब्लॉगर में इसे इंस्टॉल करने के लिए। इसे किसी टेक्स्ट एडिटर से ओपन करेंगे, लाइक मैंने नोटपैड से ओपन कर लिया है। देन इसका जो भी कोड है इसे कॉपी कर लेंगे। यह कंप्यूटर के लिए प्रोसेस है, अगर आप मोबाइल में कर रहे हैं तो आप हमारा ये वाला वीडियो ज़रूर देखें, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। सो इसके लिए ब्लॉगर पर चलते हैं और थीम वाले टैब पर जाएंगे, लेकिन उसके पहले प्रीवियस थीम होगा उसका गैजेट्स रिमूव करना होगा। एडिट पर क्लिक करेंगे और रिमूव का बटन रहेगा, उस पर क्लिक करके ओके कर देंगे। तो ऐसे ही सभी विडगेट को आपको रिमूव कर देना है, जो भी आप रिमूव कर सकें। देन उसके बाद एडिट एच टी एम एल में जाएंगे, जो भी कोड होगा उसे रिप्लेस करेंगे अपने न्यू कोड के साथ, जो हमने थीम से कोड कॉपी किया था। तो मैंने उसे पेस्ट कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर हम सेव पर क्लिक करेंगे, राइट साइड में सेव का बटन है। तो यह अपडेट प्रोसेसिंग होगा, देन अपडेट सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा। सो, हमारी थीम यहाँ से इंस्टॉल हो चुकी है। आइए हम एक बार चेक कर लेते हैं कि यह थीम इंस्टॉल हुई है कि नहीं। यहाँ पर व्यू ब्लॉग पर क्लिक करते हैं और यह थीम सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है। अब आते हैं कस्टमाइजेशन की तरफ। उसके लिए लेआउट वाले टैब पर आएंगे और यहाँ पर देखते हैं कि क्या हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हेडर का सेक्शन दिया गया है, तो यहाँ पर आप अपने ब्लॉग का टाइटल चेंज कर सकते हैं, जो भी आपकी वेबसाइट का नेम हो, और साथ ही में यहाँ आप अपना लोगो अपलोड कर सकते हैं। स्टेट ऑफ वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करेंगे, अपलोड इमेज फ्रॉम कंप्यूटर, और जो आपकी लोगो की फाइल होगी उसे चूज करके सेव कर देंगे। बट मेरे पास अभी लोगो नहीं है तो मैं इसमें लोगो नहीं सेट कर रहा हूँ। देन यहाँ मेन्यू का ऑप्शन आता है, जो कि ये राइट साइड में शो हो रहा है, तो इसमें एडिट पर क्लिक करेंगे।
और यहाँ पर यहाँ पेंसिल या एडिट का आइकॉन है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपना साइट का यूआरएल देंगे, जिस पर क्लिक करने से रिडायरेक्ट होगा। फॉर एग्जांपल होम पेज के लिए मैं यहाँ होम पेज वाला यूआरएल पेस्ट कर देता हूँ और सेव करता हूँ। सेम इसी तरह आप सभी को एडिट कर सकते हैं। टॉप बॉटम में इसकी पोजीशन चेंज कर सकते हैं एकदम क्लिक करके, और अगर आपको कोई डिलीट करना है तो डिलीट पर क्लिक करेंगे, और अगर ऐड करना है तो ऐड अ न्यू आइटम पर क्लिक करेंगे और मेन्यू आइटम का नेम एंड लिंक लगा देंगे। अब हम सेव करते हैं और रिफ्रेश करके देखते हैं। यहाँ से हमारा ड्रामा ऑप्शन हट गया है मेन्यू से, क्योंकि हमने उसे हटाया। अब यहाँ पर इमेज स्लाइडर दिया गया है, उसे कैसे एडिट करते हैं तो उसके लिए एडिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले आपको टाइटल लिखना है अपने पोस्ट का, जो भी इमेज का या डिस्क्रिप्शन, और वॉच नाउ पर क्लिक करने से कहाँ जाएगा उसके लिए यहाँ पर आपको लिंक लगाना है। ये लिंक मैंने कोई भी लगाया हुआ है, और उसके जस्ट नीचे एक इमेज लगाना है। तो अपलोड इमेज का यहाँ पर जो बटन है, ऑप्शन है, उस पर क्लिक करना है और अपनी इमेज चूज करके अपलोड कर देना है। सो, मैं अभी इसे रहने देता हूँ क्योंकि मुझे ये इमेज सही लग रही है। इसके लिए आप अपनी खुद की इमेज बनाएं, इंटरनेट से ना उठाएं। सो, इसी तरह आप उसकी सभी स्लाइड्स को एडिट कर सकते हैं। देन उसके बाद हेडर एड्स का ऑप्शन है यहाँ पर, ये एड्स का एरिया है, इसको हम एडिट करते हैं। इसके लिए एडिट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो भी कोड लिखा हुआ है इसे रिमूव कर देंगे और अपना एड्स का स्क्रिप्ट जो भी होगा हमारा वह प्लेस कर देंगे। तो यहाँ पर एड्स शो होने लगेगा। फिलहाल अभी के लिए मेरे पास कोई एड नेटवर्क नहीं है तो मैं इसे रहने देता हूँ। देन वापस लेटेस्ट रिलीज है, इसे आपको कुछ नहीं करना है। और अगर आप पोस्ट खोलेंगे तो उसके ऊपर एक एड्स है, उसके बीच में एक एड्स है और बॉटम में। तो यहाँ टॉप और बिटवीन वाले एड्स को हम एडिट करते हैं। तो बिटवीन पोस्ट ऐड यहाँ पर सबसे पहले दिया गया है। टॉप वाला तो ऊपर हम एडिट करना बता चुके हैं, तो इसमें भी हम सेम करेंगे उसी जैसा। जो यहाँ पर कोड है उसे रिमूव कर देंगे और अपना हम एड्स का स्क्रिप्ट पेस्ट कर देंगे। देन पॉपुलर सीरीज का यहाँ पर दिया गया है, ये देख सकते हैं। सो इसमें आप चेंज कर सकते हैं कि आपको किस ईयर का पॉपुलर पोस्ट वगैरह शो करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर कितनी आपको पोस्ट शो करना है ये सभी डिसाइड कर सकते हैं या सिलेक्ट कर सकते हैं ई टी सी। सो मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ। और यहाँ पर फुटर एड्स, इसके बाद यहाँ एड्स here ये ऑप्शन दिया गया है एड्स का प्लेस, तो इसमें भी एडिट पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर जो भी कोड लिखा है इसे रिमूव करेंगे और अपना स्क्रिप्ट पेस्ट कर देंगे। देन लेबल्स का सेक्शन दिया गया है जो कि फुटर में है और यहाँ हॉरिजॉन्टल वे में शो हो रहा है। एक्शन कॉमेडी जो भी आपकी लेवल्स होंगे शो करेगा। यहाँ पर आप अपने सिलेक्टेड लेवल्स को भी शो कर सकते हैं, जैसे मैं कुछ कुछ अनसिलेक्ट कर देता हूँ और कुछ को सिलेक्ट करता हूँ।
जैसे अभी मैंने कॉमेडी को अनसिलेक्ट किया हुआ है और सेव करता हूँ। अगर मैं अभी रिफ्रेश करूँगा ब्लॉग पर तो यहाँ पर कॉमेडी वाला हट जाएगा। देखिए यहाँ पर कॉमेडी वाला लेवल हट गया है। पर मैं सजेस्ट करूँगा आप ऑल ही रहने दें, इससे यूजर्स को कैटेगरी फाइंड करने में सरलता होती है। तो मैं ऑल लेवल्स पर करके सेव कर देता हूँ। देन फुटर आइटम्स हैं जहाँ पर आप अबाउट अस ये सभी सेट करेंगे। सो पहला वाला हम सेक्शन एडिट करते हैं, एडिट। यहाँ पर आपको अपना एक डिस्क्रिप्शन देना है यहाँ से यहाँ तक के बीच में, या फिर उसके बीच का जो कोड है वह आपको रिमूव नहीं करना है, सिर्फ टेक्स्ट वाला रिप्लेस करना है। देन यहाँ पर ये वाला देखिए सेक्शन जहाँ पर आप सोशल मीडिया लिंक लगाएंगे। जैसे ट्विटर लिखा है तो यहाँ हैश की जगह ट्विटर का लिंक आपको सेट करना है। सेम ऐसे ही फेसबुक, Instagram सभी का आपको सेट करना है। जैसे फेसबुक लिखा हुआ है तो यहाँ हैश की जगह फेसबुक का यूआरएल, ऐसे ही Instagram, Pinterest. For example YouTube का अगर मुझे सेट करना है तो मैं यहाँ यूट्यूब का लिंक अपना लिख दूंगा, जैसे H T T P S colon slash slash YouTube dot com slash website dot पास। आप अपने हिसाब से अपना लिंक लगा सकते हैं, या मैंने एग्जांपल के लिए लगा दिया है। और इसी तरह आप चेंजेस करके इसे सेव कर सकते हैं। देन उसके बाद फीचर्स पोस्ट का दिया गया है जिसमें एडिट करेंगे और यहाँ से हम अपनी एक फीचर पोस्ट को ही सिलेक्ट करेंगे। जैसे अभी के लिए ये वाली पोस्ट हमारी सिलेक्ट है, मैं यहाँ से कोई भी पोस्ट सिलेक्ट कर लेता हूँ, देन सेव करूँगा तो वहाँ पर हमारी पोस्ट चेंज हो जाएगी। मैं रिफ्रेश करके चेक कर लेता हूँ, ये देखिए पोस्ट का इमेज वगैरह सब कुछ चेंज हो गया। सो हम एडिट पर क्लिक करते हैं और मैं वापस वही पोस्ट सेट कर देता हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं जो भी पोस्ट आपको फीचर्स में शो करना हो। देन अगेन पॉपुलर पोस्ट का सेक्शन है, एडिट पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सेम उसी तरह हम एडिट कर सकते हैं कितनी पोस्ट शो करना है, किस ईयर की करना है।
तो यार शिवम ने आपको सब कुछ चीज़ें बता दी हैं, तो मैं अब आपको कुछ रिकमेंडेड थीम्स देने वाला हूँ जो कि हमारे द्वारा बनाई गई हैं और आपके वेबसाइट के लिए बहुत ही धमाकेदार होने वाली है। सबसे पहले ये लर्निफाई, दूसरी डी मैक और तीसरी ग्लो यू आई। लर्निफाई जो है वो ई लर्निंग है, मतलब कि आपके अगर एजुकेशनल वेबसाइट है तो वहाँ पर आप इसको लगा सकते हो। दूसरी है डी मैक जो कि मल्टीपर्पज़ यूज़ के लिए कुछ भी तरीके का वेबसाइट आप वहाँ पर डी मैक को लगा सकते हो। और glow U I, glow U I भी एजुकेशन के लिए और साथ में आप यहाँ पर ब्लॉग भी अपने पब्लिश कर सकते हो। ओके, तो आपको जल्दी से जाना है और इन टेम्पलेट में से किसी भी एक टेम्पलेट को ख़रीद लेना है, या फिर आप चाहो तो हमारी नई release anime flix blogger template को बाय भी कर सकते हो। अगर तुम्हें कस्टम थीम बनवानी है, मतलब कि तुम चाह रहे हो कि तुम्हारी जो वेबसाइट है वो यूनिक हो, किसी से भी मिलती जुलती ना हो, तो तुम हमें हायर कर सकते हो, जिसका ऑब्वियसली कुछ चार्जेस रहता है। तो आप हमें चाहो तो फ़ोन नंबर से भी कांटेक्ट कर सकते हो या फिर हमारे Telegram आईडी से या फिर हमारे वेबसाइट से। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।
भाई ने बोला करने का तो करने का।